मित्रों नमस्कार, मैं R R Yadav Hindi Guru channel में आपका स्वागत करता हूं। मित्रों आपके लिए आज नया टॉपिक लेकर के आया हूं जिसका नाम है पर्यायवाची। और पर्यायवाची में आपकी सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि आपको वो शब्द याद नहीं होते हैं। उन सब की समस्याओं को लेकर के आज मैं हाजिर हूँ। जो समस्या ऐसी होती है कि जैसे आप कहते हैं कि हमें पर्यायवाची मिस्टेक हो गया या कैसे गलत हो गया, या आप कहते हैं कि पर्यायवाची याद नहीं होती है, तो लोग ये भी कहते हैं, कुछ लोग की ये समस्या है कि वो कहते हैं कि हमको इतनी किताब मैंने पढ़ लिया लेकिन पर्यायवाची हमारा गलत हो जाता है, और यहाँ से गलत होने के चांस भी ज़्यादा होते हैं। तो इन सब समस्याओं के लिए, इन सब समस्याओं की निजात के लिए हम आज एक नया टॉपिक जिसका नाम है पर्यायवाची। पर्यायवाची को कैसे करें, किस प्रकार से हम ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन करें, कैसे हम पर्यायवाची सही करें, तो उसके लिए हम आज बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाए हैं, जो आप देख लीजिए कि मैंने यहाँ पर बताया है कि आप इतनी ट्रिक बता दूंगा कि आपको किसी भी समस्या, किसी भी प्रश्न की समस्या नहीं होगी। आप देख लीजिए कि जैसे मैंने बताया है कि आप पानी, कमल, बादल और समुद्र, इनकी पर्यायवाची बिल्कुल लगभग समान होती है। तो पहला ट्रिक मेरा ये होगा कि जैसे आप देखते हैं कि पानी का जो पर्यायवाची होता है वो जल होता है, तो जल अगर आपने लिखा है, पानी का याद है, तो अगर इसमें जा आपने जोड़ दिया, जा मैंने यहाँ पर लिख दिया है, तो जा जोड़ देंगे तो आपका ये कमल का पर्यायवाची हो जाएगा और ये जलज हो जाएगा। दूसरा शब्द देख लीजिए बादल, बादल में दा रहता है, आपको ध्यान रखना है कि बादल में दा जोड़ेंगे तो अब आपका पर्यायवाची क्या बन जाएगा, बादल का पर्यायवाची। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है जल, इसमें मैंने जा जोड़ा तो जलज हो गया और जलज कमल का पर्यायवाची है। इसके बाद में बादल में मैंने दा जोड़ दिया तो इसमें जलद हो गया, और जलद ये आप देख रहे हैं बादल का पर्यायवाची है। और फिर इसमें अगर धा जोड़ दिया, मैंने यहाँ ऊपर लिख दिया है, तो आपका ये समुद्र का पर्यायवाची हो गया। इसके बाद देखिए जैसे नीर लिखते हैं आप, नीर का मतलब आप समझते हैं पानी होता है, तो इसमें अगर आपने जा जोड़ दिया तो नीरज हो गया और नीरज कमल का पर्यायवाची है। इसके बाद में जैसे आपने दा जोड़ा तो ये बादल का पर्यायवाची बन जाएगा, और जैसे धा पर छोटी की मात्रा आपने लगाया नीरधि, तो ये समुद्र का पर्यायवाची बन जाएगा। ऐसे ही आप देख रहे होंगे कि अम्बु लिखा मैंने, अम्बु पानी का पर्यायवाची है, और ये इसमें जैसे ही मैंने जा जोड़ा तो ये अम्बुज का पर्यायवाची हो गया, और जैसे ही इसमें दा जोड़ा तो ये तुरंत बादल का पर्यायवाची हो गया, और जैसे ही मैंने छोटी धा पर छोटी मात्रा लगाया तो अम्बुध बन गया, अम्बुध समुद्र का पर्यायवाची है। ऐसे ही बारी है, बारी का बारिज कमल का पर्यायवाची, बारिद समुद्र बादल का पर्यायवाची, और बारिधि समुद्र का पर्यायवाची। ऐसे ही जितना भी मैंने यहाँ पर शब्द लिखा है सब इसी ट्रिक पर लिखा है। तो एक समस्या जो आपकी चाहे पानी का पर्यायवाची हो, चाहे कमल का पर्यायवाची हो, चाहे बादल का पर्यायवाची हो, चाहे समुद्र का पर्यायवाची हो, तो इन पर्यायवाची के लिए ये ट्रिक मैंने जो निकाला है ये आप आराम से इसको कर सकते हैं। हालांकि इसके बाद भी और पर्यायवाची इन शब्दों के हैं, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत आसानी से आप इस ट्रिक को समझ करके और बहुत अच्छा नंबर गेन कर सकते हैं। इसके बाद में देख लीजिए, ये तो पहली ट्रिक ये रही मेरी कि आपकी जो समस्या है कम से कम आपको सौ शब्द नहीं याद करना पड़ेगा। सौ शब्दों का मतलब है कि पानी के बहुत सारे पर्यायवाची हैं, बादल के बहुत सारे पर्यायवाची हैं, कमल के बहुत सारे पर्यायवाची हैं। तो आपको इन सब समस्याओं को देखते हुए ये ट्रिक बहुत काम आएगी, बहुत बेहतरीन ट्रिक है ये। इसके बाद में देखिए अगली समस्या क्या होती है, आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किसका पर्यायवाची है, क्योंकि एक शब्द के अनेक पर्यायवाची होते हैं और हो भी सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर दूसरी ट्रिक देख लीजिए आप, मैंने यहाँ पर लिखा है ध्यातव्य बातें। ध्यातव्य का मतलब होता है ध्यान देने योग्य बातें। तो ध्यान देने योग्य बातें क्या हैं कि जैसे आप रटे पड़े हैं कि क्षणदा विद्युत का पर्यायवाची है, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि क्षणदा रात का भी पर्यायवाची है। तो जब आप इस तरह से याद रखेंगे तो आपका शब्द जो भी आएगा तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि विकल्प में रात दिया है या विद्युत दिया है। अगर उसने क्षणदा पूछ लिया किसका पर्यायवाची है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि रात का पर्यायवाची दिया है, रात शब्द दिया है कि विद्युत शब्द दिया है। दोनों दे सकता है तो लिख देगा ए बी दोनों। तो इस प्रकार से ध्यान रखना। जैसे तरड़ी आपने याद किया होगा कि तरड़ी नाव का पर्यायवाची होता है, लेकिन तरड़ी आपको ध्यान रखना है कि यह सूर्य का भी पर्यायवाची होता है। तो जब आप एक शब्द के अनेक पर्यायवाची, जैसे दो शब्द हो गए, तीन शब्द भी हो सकते हैं, चार शब्द भी हो सकते हैं, तब आपको ध्यान ये रखना पड़ेगा कि जो विकल्प में आएगा वो उत्तर आपको टिक करना होगा। जैसे चंचला शब्द है तो चंचला विद्युत का भी पर्यायवाची है और जीभ का भी पर्यायवाची है। तो जो विकल्प में आए, चाहे जीभ आए तो जीभ पर टिक कर देना है, अगर विद्युत आए तो विद्युत पर टिक कर देना है। तो जब आप इन ट्रिक को, जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ, इस ट्रिक का अगर पालन आपने किया तो आपके बहुत सारे शब्द सही हो जाएंगे। और मैंने बताया भी है कि ये चाहे यूपी ट्रिपल एस सी का एग्ज़ाम हो, चाहे उत्तर प्रदेश का प्रीलिम्स हो, पीसीएस प्रीलिम्स हो, चाहे आप वनडे एग्जाम उत्तर प्रदेश के जितने भी होते हैं, जहाँ भी पर्यायवाची पूछा जाएगा वहाँ सबके लिए ये बहुत उपयोगी वीडियोज होगा। इसके लिए आप ध्यान देंगे कि जैसे इला मैंने लिख दिया यहाँ पर, तो इला पृथ्वी का भी पर्यायवाची होता है, इला सरस्वती का भी पर्यायवाची होता है। आप क्या करते हैं, आप रटते हैं कि सरस्वती का पर्यायवाची इला है तो ये है, तो ये है, कर्णिका है, तो हम बहुत सारे शब्द ऐसे मिलेंगे जो आपको पर्यायवाची आप रटते रहते हैं। तो रटने के पहले आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि हमको कौन सा शब्द रटना है, कौन सा शब्द समझ लेना है। तो समझने के लिए मैंने बताया आपको कि इला पृथ्वी का भी पर्यायवाची होता है, इला सरस्वती का भी पर्यायवाची होता है। तो जो विकल्प में आएगा उसको आप टिक करेंगे। आप ऐसे दोनों अगर विकल्प में आ गया तो हो सकता है विकल्प में ए भी दिया हो तो दोनों को टिक कर देगा। दोनों को टिक करेंगे तो जैसे आप हलधर लिखे, हलधर आता है, हलधर किसान का भी पर्यायवाची है, हलधर बलराम का भी पर्यायवाची है, तो दोनों का पर्यायवाची है तो आपको ध्यान रखना है कि विकल्प में क्या मिल रहा है आपको। इसके बाद देखिए सूर्य लिखा गया है तो सूर्य सूरज का भी पर्यायवाची होता है, सूर्य हंस का भी पर्यायवाची होता है। तो जब आपको हंस मिल जाएगा तो आप सोचेंगे तो सूरज का पर्यायवाची है, तो आप उसको वहीं गलत कर देंगे। तो ऐसी जगह पर ध्यान रखना होता है। जैसे अज है, अज बकरा का भी पर्यायवाची है, अज ब्रह्मा का भी पर्यायवाची है। तो आप सोचे होंगे कि अज मैंने याद किया है बकरा, तो ये ब्रह्मा कहाँ से आ गया? तो ब्रह्मा का भी पर्यायवाची है, जो विकल्प में आएगा वो उत्तर टिक करना होगा। ऐसे ही सोम चंद्रमा का भी पर्यायवाची है, अमृत का भी पर्यायवाची है। तो सोम अगर आ गया तो आप ध्यान रखेंगे कि ये किसका पर्यायवाची है। इसके बाद सिलीमुख भंवरा का भी पर्यायवाची है, बाण का भी पर्यायवाची है। और आप रटे पड़े हैं कि सिलीमुख भंवरा का पर्यायवाची है, कहीं बाण दे दिया विकल्प में तो आप सोचेंगे कि ये बाण कहाँ से आ गया। तो इन शब्दों के लिए आपको ऐसे ही ध्यान रखना पड़ेगा। और ये वीडियो में अभी इनके जिस प्रकार से शब्द दिए गए हैं कि एक शब्द के कई पर्यायवाची, जैसे मैंने यहाँ पर बताया है, तो कई पर्यायवाची आप जो शब्द रटते हैं वो अब रटना नहीं पड़ेगा आपको। मैं ऐसे बहुत सारे शब्दों को लिखवा दूंगा कि जिससे आपकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद मैं अभी पर्यायवाची जैसे विष्णु का पर्यायवाची है या इंद्र का पर्यायवाची है या कामदेव का पर्यायवाची है, तो बहुत सारे शब्द अभी मैं ऐसे लिखवाऊंगा जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। अभी मैं स्टार्ट जो भी पर्यायवाची का किया हूँ, तो इस पर्यायवाची में अभी आपको मैं ट्रिक बताऊंगा, कितनी ट्रिक बता दूंगा कि आपको इसके बाद में रटने की समस्या समाप्त हो जाएगी और आप बहुत आराम से, बहुत स्मूथली आप किसी भी क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो इसके लिए करना क्या होगा कि आपको अगर ये मेरा वीडियो थोड़ा बहुत पसंद आता है आपको, तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें मित्रों, जिससे और भी लोगों को फ़ायदा होता रहे, और आइकन ज़रूर दबा दिया करें, जिससे क्या होगा कि आप आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और जितना भी वीडियो मेरा जाएगा वो आपको मिलता रहेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, कल मैं अगला वीडियो पर्यायवाची पर देता हूँ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।